So guys, आपने जो हैं Instagram पर या फिर कहीं ना कहीं slow-mo video देखे होंगे कितना perfect तरीके से slow-mo video बनाया जाता है इस video के अंदर मैं आपको बताऊँगा कि आप भी उस परकार के slow-mo video कैसे बना सकते हो perfect से perfect slow-mo video कैसे बना सकते हो दो application बताओंगा इन में से जो आपको पसंद आता है उसका आप use कर सकते हो और दोणौ application डिफरेंट डिफरेंट वर्क करते हैं तो आपको जो वर्क अच्या लगता है और मैं आपको बता दूँगा आपको किसका use करना है वीडियो को एंड तक दिखते रहो, वीडियो को एक लाइक कर डो, चैनल को सस्क्राइब कर दो, मेरा नाम अनोज है और आप देखरे हो टेक्नो रूलर, सो स्टार्ट करते हैं So guys, बहुत सारे लोग हैं, जो की slow-mo video बना लेते हैं, लेकिन video जो अटकने लग जाती है, बीच में रुपती है, या फिर फर्फेक्ट तरीके से slow-mo नहीं बनता है. तो इसके लिए आपको एक setting को enable करनी होगी, वो setting क्या है और कैसे करनी है, देख लीजिए. इस setting को करने के लिए आपको अपना camera app open करना होगा, एंड वीडियो mode के अंदर जाने के बाद आपको setting के अंदर जाना होगा, एंड यहाँ पे एक option मिलेगा video quality का, यहाँ पे देखिए, इस video quality के उपर आपको click करना है, तो आपके सामने बहुत सारी video की quality आपके सामने आ लेकिन आपके mobile के अंदर 4K support है, तो इसे चालू कर सकते हो, लेकिन आप इसे जरूर से कर लीजिए, यह 4K नहीं करना चाहते हो, तो मत कीजिए, लेकिन 1080p and 16fpbs यह जो setting है, इसे यहाँ से चालू कर लीजिए, तो इसे आपकी video की quality बहुत ही जादा better हो जाएगी, So guys, इस setting को करने के बाद आपका जो video है, वो perfect तरीके से तयार हो जाएगा, मतलब suit होने के लिए तयार हो जाएगा, अब guys, आपको अपने mobile का जो camera है, उसे अपनी video को suit कर लीजिए, वहाँ पे speed को चालू नहीं करना है, आप slow mo वहाँ पे मत करना, simple तरीके से वहाँ से video को suit क कर लीजिए, अब मैं आपको बताता हूँ, एक पहला जो application है, वो है काइन मास्टर, जिहां दोस्तों काइन मास्टर से आप बहुत ही perfect तरीके से slow mo video बना सकते हो, तो कैसे बनाना है, चलिए, देखिए, काइन मास्टर एप को download कर लीजिए, फिर इसे open कीजिए, ओपन करने क के बाद इस परकार का interface आएगा, अब आपको करना क्या है, यहाँ पर एक option मिलेगा, create new का, इसके उपर आपको click करना होगा, एंड यहाँ पर बहुत सारी size आएगी, लाइक आप यहाँ पर short video बनाते हो, reels के उपर, तो यहाँ पर यह size select कर सकते हो, एंड यहाँ पर यहाँ select कर सकते हो, तो यहाँ पर बहुत सारी size आपने need के इसाब से, यहाँ से select कर लीजे, फिर यहाँ पर next कीजे और यहाँ से अपनी video को select कर लीजे, उस video को select कर लेना, जिस video को आप जो है, मतलब edit करना चाते हो, slow-mo करना चाते हो, मैंने इस video को select कर लिया, अब आपको करना क्या यह देखे एक वीडियो है, simple वीडियो है, देख लो, यह देख सकते हो, तो इस वीडियो को अंदर मैं slow-mo वीडियो करके मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है, तो अब आपको करना क्या है, देखो, माली जी आपको यहाँ से cutting करने हैं, तो यहाँ पे जाके cut कर पाओगे, देखे मुझे इदर का पार्ट बेकार का है मुझे नहीं चाहिए तो यहां से मैं कट कर सकता हूँ ठीक है यह तो कटिंग की एडिटिंग हो चुकिये ठीक है अब बात आती है कि हमें स्टाटिंग के अंदर स्लो मो चाहिए तो यहां पे कहां तक आपको स्लो मो चाहिए मान ल यह यहाँ पर बीच में से कट मार दीज़े अब będą पैंसे इदर स atención करना यह तो इस पार्ट के उपड़े कि लिए इस स्पीड के उपर जाए एंड यहां से अपनी साइज के साफ से स्लो मो कर लीजिये मां लीजिए आपको सफ्ल्ओमो करना अब यहां पे मुझे जो पीछे fast motion चाहिए तो यहां पे इसके अंदर जाके मैं यहां पे fast motion को चालू कर दूंगा देख सकते हो ज्यादा यहां पे slow-mo या फिर fast motion मत करना क्यूंकि इससे आपकी वीडियो lag होना सुरू हो जाएगी अब देख सकते हो कितना perfect तरीके से हो चुक से आप बहुत ही अच्छा स्लो मो बना सकते हो अब यहां पर हमारा दूसरा जो एप है बेश्ट एप है अच्छा एप है और मैं कहता हूं इसका यूज करना क्योंकि काइन माश्टर को आप छोड़ के इसका यूज करोगे तो आपका स्लो मो वीडियो एप परफेक्ट बनेग देखो इस एप का नाम है वी एन वीडियो एडिटर यह जो एप है यह बहुत ही अच्छा एप है लाइक इसके अंदर जो स्पीड का टैब होता है स्लो मो करना फास्ट मोसन करना वह बहुत ही क्रेजी सा टैब दिया गया है जहांसे आपको लाइन बगेरा सेट अप करके ए अब एडिट कर पाओगे तो इस एप के अंदर के इस परकार से स्लो मो वीडियो बनानी है देखिए प्ले स्टोर से वी एंड वीडियो एडिटर एप को डाउलोड कर लीजी फिर इसे ओपन करोगे तो कुछ इस परकार का इंटरफेस आएगा अब यहां पे आपको प्लस वाले उप्शन के उपर किलिक करना है न्यू प्रोजेक्ट के उपर जाना है एंड यहां से अपनी उस वीडियो को स्लेक्ट करना है जिसके अंदर आपको स्लो मो एडि करना है मतलब स्लो मो स्लो मोशन वीडियो बनानी है सो यहां पर मैंने एक वीडियो को स्लेक्ट कर लिय आया फिर यहां पर next वाले option के उबर click कर लेता हूं देखो पीछे एक इस परकार का आयेगा तो इसे cut कर ले न ठीक है अब यहां पर हमारा कहीं पर split करना है तो यहां से आप split वाले option के उबर click करके यहां से किसी भी पार्ट को split कर सकते हो तो यहां पर हमारी perfect video select हो चुकी है split हो चुकी है अब इसके अंदर slow mo करने के लिए आपको इस video को तो पहले select करके यहां पर speed वाले option के उपर click करना होगा अब आपने देखा होगा कुछ video के अंदर की इस starting में slow mo देखने को मिलता है फिर fast motion फिर slow mo कुछ इस परकार के ठीक है तो यहां पर यह जो circle दिया गया है इसको आप accessment कर सकते हो देखो इस starting में आपको slow mo चाहिए तो यहां पर कर पाओगे ठीक है तो यहां से मैंने कर दिया अब मेरो को slow mo थोड़ा मतलब fast motion चाहिए तो मैं इसे circle को उपर लेके जाओँगा फिर मुझे थोड़ा slow mo चाहिए और फिर fast motion चाहिए तो इस परकार से मैंने circle को accessment कर दिया है देखो अब यह video भी कितनी perfectly बन चुकी है यह देख सकते हो इस परकार से आप भी slow motion कर पाओगे देखो इस starting में slow mo है कहीं पर lag हो रहा है तो इसे यहां से थोड़ा कम कर सकते हो ठीक है ना तो यह देखे perfect तरीके से बन चुकी है तो आप देख सकते हो इस starting में slow mo फिर fast motion फिर slow mo इस परकार के यहां से आप एक्जस्मेंट करके slow mo video बना सकते हो फिर यहां राइट वाले option के उपर क्लिक करना है एंड एक्सपर्ट के उपर क्लिक करना है एंड यहां से आप एक्सपर्ट कर पाओगे So guys इन एप्स के माधियम से आप बहुत ही professional slow mo video बना सकते हो जादा कुछ नहीं होता है आप speed के अंदर जाके वहां से set up कर सकते हो So guys I hope आपको यह video professional लगी होगी मतलब पसंद आई होगी अगर video पसंद आई तो एक like जरूर कर देना और application की link डिस्क्लिप्सन में दे रहा हूँ जाओ and download कर लो and हाँ channel को subscribe कर लिया गया channel को subscribe कर लो and मिलते हैं कोई और interesting video के अंदर तब तक के लिए जाहिंद